आइए देखते हैं आज का महत्वपूर्ण वास्तु विषय एक्सपर्ट सत्येंद्र गौतम जी के साथ।
नौकर घर में फुल टाइम है तो उसका कमरा, अगर उसका अलग से कमरा नहीं है तो रात को वो जिस स्थान पर सोता है वो जगह। ऐसे घरों में जहाँ पे नौकर सिर्फ दिन में ही रहते हैं तो काम के दौरान जहाँ पे वो सुस्ताते हैं या आराम करते हैं वो जगह अगर वास्तु अनुकूल सही दिशाओं में है तो उन दिशाओं के जो तत्व हैं, जो उन दिशाओं की एनर्जीज हैं, उनके प्रभाव से नौकर हमेशा ईमानदार, मेहनत करने वाला और विश्वास करने वाला रहता है। और यही गुण हमें एक नौकर में चाहिए। अगर नौकर सही दिशा में नहीं है तो नौकर के मन में गलत ख्याल भी आ सकते हैं। अगर आप घर नौकर के भरोसे छोड़ के जा रहे हैं जिसमें छोटे बच्चे या बड़े बुजुर्ग भी हैं, तो वो उनको चोरी के इरादे से नुकसान भी पहुंचा सकता है। इसलिए नौकर का घर में सही दिशा में रहना बहुत ही महत्वपूर्ण है। आज मैं आपको इन्हीं दिशाओं के बारे में बताऊंगा। Hello everyone, I am Satendra Gautam. Welcome to my channel Satendra Vastu, a life changing art. अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। पहले हम बात करते हैं उन दिशाओं के बारे में जहां पे नौकर नहीं रहना चाहिए। साउथ वेस्ट नैऋत्य कोण, ये डोमिनेशन की दिशा है। नौकर अगर इस दिशा में है तो उसका नेचर बॉसी हो जाता है, थोड़ा उसमें घमंड आ जाता है और वो समझने लगता है घर उसी की वजह से चल रहा है, सब उस पर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हैं। ये ज़रूर है इस दिशा में अगर नौकर है तो वो अपना काम परफेक्ट करेगा, लेकिन आपको पलट के जवाब भी देने लगेगा। हो सकता है आपके इंस्ट्रक्शंस को वो इग्नोर भी करने लगे। दूसरा, नैऋत्य का अर्थ है जो रित से परे है, जो गलत है, उसका मन गलत कामों में भी जा सकता है, जैसे चोरी या नुकसान पहुंचाना घर के सदस्यों को। इसलिए साउथ वेस्ट नैऋत्य कोण में नौकर बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए घर में। दूसरी दिशा है नॉर्थ ईस्ट ईशान। इस दिशा में नौकर है तो उसका हमेशा ये मौके की तलाश में वो रहेगा कि किस तरह से चोरी कर सके। छोटी मोटी चोरी वो अक्सर करेगा और जैसे ही मौका मिलेगा तो बड़ी चोरी भी कर सकता है। उसका मन हमेशा इन्हीं तरह के कामों में ज़्यादा इन्वॉल्व रहेगा। उसके मन में बेईमानी आ जाती है और वो घर के सदस्यों को नुकसान भी पहुंचा सकता है। इसलिए नॉर्थ ईस्ट में भी नौकर नहीं रहना चाहिए। अब हम बात करते हैं उन दिशाओं के बारे में जो नौकर के लिए सबसे उत्तम है, वास्तु अनुकूल है। साउथ ईस्ट अग्नि की दिशा सबसे उत्तम मानी गई है। अग्नि प्योरिटी, पवित्रता का प्रतीक है। इस दिशा में अगर नौकर है तो उसका मन और हृदय हमेशा पवित्र रहेगा। वो घर को अपना घर समझ के काम करेगा, सबकी देखभाल करेगा। हमने अग्नि परीक्षा के बारे में सुना है जिसमें सीता को अपनी पवित्रता सिद्ध करने के लिए अग्नि से गुजरना पड़ा था। तो ये दिशा पवित्रता की दिशा है। यहां पे अगर नौकर है तो हमेशा वो विश्वास योग्य होगा, बहुत मन से काम करेगा। और अग्नि आप देखिए अलर्टनेस का प्रतीक है। यहां पे वो टाइम से सोएगा, टाइम से उठेगा, आलस्य उसमें नहीं होगा, बहुत मेहनत से, बहुत लगन से और आज्ञा आदेश मानते हुए वो आपके घर में काम करेगा और इसमें रहेगा। इसलिए साउथ ईस्ट अग्नि की दिशा नौकर के लिए घर में सबसे उत्तम है। दूसरी जो नौकर के लिए सबसे उत्तम दिशा है वो है नॉर्थ वेस्ट वायव्य कोण, जो चंद्रमा की दिशा भी है और चंद्रमा मन के कारक हैं। इस दिशा में नौकर के रहने से उसका मन हमेशा सही कामों में रहेगा, मन उसका घर के कामों में लगा रहेगा और वो घर के सदस्यों की देखभाल भी करेगा। साउथ ईस्ट अग्नि और नॉर्थ वेस्ट वायु, ये दोनों तत्व फ्रेंडली एलिमेंट माने जाते हैं। तो जो विशेषताएं, जो गुण एक नौकर साउथ ईस्ट में जब रहता है उसको मिलते हैं, वही प्रभाव, वही गुण नॉर्थ वेस्ट में भी एक नौकर के रहने पे नौकर घर के सदस्यों को उन्हीं गुणों के आधार पर उनकी देखभाल या केयर करता है, ईमानदार रहता है, मेहनत से काम करता है और विश्वास के पात्र रहता है। एक डर हमेशा बना रहता है, हो सकता है वो ज्यादा समय तक घर में ना टिक पाए, अन्यथा ये दिशा नौकर के लिए बहुत ही उत्तम दिशा है। इनके अलावा north direction, east direction, south direction और वेस्ट डायरेक्शन, ये नौकर के रहने के एवरेज या औसत डायरेक्शन मानी गई हैं। इनमें आप ये ध्यान रखिए कि अगर नॉर्थ में नौकर है तो उसकी जो जगह है वो नॉर्थ से नॉर्थ वेस्ट की तरफ होनी चाहिए। इसी तरह से अगर ईस्ट में उसके रहने की जगह है तो वो नॉर्थ ईस्ट की तरफ ना होके साउथ ईस्ट की तरफ वो होना चाहिए। और इसी तरह से साउथ में अगर नौकर है तो वो साउथ ईस्ट की तरफ हो, यानी कि साउथ और साउथ ईस्ट के बीच में, साउथ वेस्ट की तरफ उसका कमरा नहीं होना चाहिए। और अगर नौकर वेस्ट डायरेक्शन में है तो उसकी जो रहने की जगह है वो नॉर्थ वेस्ट की तरफ होनी चाहिए, यानी कि वेस्ट और नॉर्थ वेस्ट के बीच में। इन वास्तु गाइडलाइंस का अगर हम ध्यान रखते हैं तो घर में अगर हमारे नौकर है तो उससे हमें कोई परेशानी का सामना नहीं करना पड़ता है और नौकर हमेशा ईमानदार, मेहनती और विश्वसनीय रहता है। इनसे संबंधित अगर आपके प्रश्न हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा उनके जवाब मैं आपको तुरंत दे सकूं। अगले वीडियो में एक नए टॉपिक और इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट के साथ आपसे जुड़ूंगा। थैंक यू, धन्यवाद।
Worried about the VAASTU of your home, office? Get the solution online. While sitting in your home or office cabin, book 15 minutes interactive session to talk to us to get scientific solutions of VAASTU problems at nominal fee. Register now 96500 45406. To learn VAASTU in the most scientific way, register yourself for 15 days online VAASTU course. Our WhatsApp number is 96500 45406.
अगर आपको ये जानकारियां उपयोगी लगी तो चैनल को लाइक करें और लाइक आइकन पर प्रेस करें और इस विषय पर अधिक जानकारी के लिए और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब आइकन प्रेस करके सब्सक्राइब करें।